जय हिंद दोस्तों, Agniveer Army भर्ती 2023 एडमिट कार्ड डाउनलोड करने को लेकर आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट का सवाल आ रहा है कि मेरा एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो पा रहा है, कैसे डाउनलोड करें। तो सबसे पहले तो आप सभी को बता दें, यहाँ पे आप सभी देखेंगे आप में से एक स्टूडेंट का कमेंट आया था कि क्या एडमिट कार्ड जो है 8 अप्रैल के बाद डाउनलोड कर पाएंगे या नहीं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर देखेंगे इसमें बताया गया है जो आपका नोटिस आया था इसके अंतर्गत बताया गया था कि आपका एडमिट कार्ड जो है लाइव रहेगा 5 अप्रैल से लेकर 8 अप्रैल तक। तो यहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट परेशान है क्योंकि 8 अप्रैल जो है आज आपका होने वाला है और आप सभी को पता है काफ़ी सारे स्टूडेंट डाउनलोड नहीं कर पाए हैं। तो यहाँ पे आप सभी को बता दें ऐसा कुछ भी नहीं है, 8 अप्रैल के बाद भी आप सभी अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। जब तक आपका एग्जाम रहेगा तब तक आप सभी एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। लेकिन आप जो है ट्राई कीजिए जल्द से जल्द एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए। अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किए हैं तो सबसे पहले आप सभी चेक कीजिए, और अगर आपको ईमेल आ गया है या एसएमएस आ गया है तो डेफिनेटली है कि आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। और यहाँ पे आप सभी को बता दें डैशबोर्ड का जो प्रॉब्लम आप सभी को आ रहा था, क्योंकि एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में कुछ स्टूडेंट को जो है मोबाइल फ़ोन में ओपन करने पर यह डैशबोर्ड जो है ओपन नहीं हो रहा था, लेकिन अब जो है आपका डैशबोर्ड यहाँ पे ओपन हो रहा है। तो ये जो एक प्रॉब्लम है ये आपका सॉल्व हो चुका है। और काफ़ी सारे स्टूडेंट का इसको लेकर सवाल था कि डैशबोर्ड नहीं हो रहा है, कैसे डाउनलोड करें, तो ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो गया है। आप सभी अभी जो है ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे बात करें कि आप सभी अभी कैसे एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे, लेकिन सबसे पहले आप सभी को बता दें एग्जाम आपका काफ़ी ज़्यादा नज़दीक आ चुका है और अब ज़रूरी है आपको ऑनलाइन मॉक टेस्ट देने का। तो इसके लिए Oliveboard लाया है बिल्कुल फ्री मॉक टेस्ट सीरीज। आप सभी को बता दें प्रत्येक सैटरडे एंड संडे को बिल्कुल फ्री मॉक टेस्ट सीरीज जो है आप सभी लगा सकते हैं Oliveboard पर। और इसके अंतर्गत जितने भी आपको टेस्ट सीरीज देखने को मिलेंगे सभी टेस्ट सीरीज जो है आपके लेटेस्ट पैटर्न के आधार पर है। इसी तरह के प्रश्न आपको सीबीटी एग्जाम में भी देखने को मिलेगा। तो इस टेस्ट सीरीज को जो है आप सभी दे सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फर्स्ट कमेंट पिन में भी इसका लिंक आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें एडमिट कार्ड आप कैसे डाउनलोड करेंगे, तो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर आप सभी क्लिक कीजिएगा और उसके बाद आप सभी जो है यहाँ पे आप सभी को बता दें डिस्क्रिप्शन में जो लिंक आपको मिलेगा उसके थ्रू भी आप कर सकते हैं, या Indian Army का जो ऑफिशियली साइट है join Indian army dot nic dot in इस वेबसाइट पर भी आकर आप सभी अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए सिंपली अग्निपथ का जो ऑप्शन है इस पर आप क्लिक कीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार के इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पे जो ऑनलाइन अप्लाई ऑनलाइन का जो ऑप्शन है सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे लॉगिन जो है आपको करना है। तो देखिए मैंने एक कैंडिडेट का यहाँ पे ऑलरेडी जो है लॉगिन करके रखे हैं, इसलिए वहाँ पे लॉगिन का पेज शो नहीं किया है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे लॉगिन का जो है आपको पेज शो होगा। आप सभी यूजर आईडी और पासवर्ड अपना फिल कीजिएगा। उसके बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस आपके सामने ओपन होकर आएगा।
अब यहाँ पर देख लीजिए, काफ़ी सारे स्टूडेंट का ये सवाल था कि जो जे आई ए रोल नंबर है ये कहाँ से मिलेगा, क्योंकि ये रोल नंबर जो है आप सभी को पता है कि एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में ये मांगा जा रहा है। तो जे आई ए रोल नंबर जो है जब आप सभी अपने डैशबोर्ड में लॉगिन होंगे तो यहाँ पे हिस्ट्री ऑफ एप्लीकेशन का एक ऑप्शन दिखाई देगा, तो इस पर सिंपली आप क्लिक कीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर देखेंगे रोल नंबर का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो इसके सामने यहाँ पे देख सकते हैं रोल नंबर यहाँ पे दिया गया है। तो इस पूरे भाग को जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक इस पूरे को जो है आप कॉपी कर लीजिए, क्योंकि यही आपका रोल नंबर है। और इसके बाद आपको अपना डीओबी जो है याद रखना है, डीओबी तो आपको पता होगा। इसके बाद ऑनलाइन सी एडमिट कार्ड है, यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यस पर क्लिक कीजिए। अब दोस्तों यहाँ पे जो है आप सभी अपना जो है जे आई ए रोल नंबर डालिए, क्योंकि जे आई ए रोल नंबर जो है हिस्ट्री ऑफ एप्लीकेशन के अंतर्गत आपको मिल जाएगा। तो सिंपली यहाँ पे रोल नंबर हम पेस्ट कर देते हैं। अब यहाँ पे आप जो है डेट ऑफ बर्थ अपना फिल कीजिए। तो चलिए यहाँ पे फिल कर देते हैं दो, और यहाँ पे ये कैंडिडेट का जिसका दिखा रहे हैं उसका यहाँ पे हम फिल करके आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे आप सभी अपना डेट ऑफ बर्थ फिल कीजिए और फिल करके जो है आपको लॉगिन करना है। तो यहाँ पे आप सभी देखेंगे मैंने यहाँ पे इसे फिल कर दिए। अब यहाँ पे जैसे ही लॉगिन करेंगे तो दोस्तों एक प्रॉब्लम यहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट के साथ ये आ रहा है कि यहाँ पे एरर आपको शो कर देगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट के साथ एरर शो कर रहा है। तो इस तरह के अगर प्रॉब्लम है तो आपको थोड़ा सा वेट करना है। जब आपके ईमेल आईडी पे एसएमएस चला आएगा Indian Army के तरफ से, तब जाकर आप एडमिट का डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए इस कैंडिडेट का यहाँ पे लॉगिन करते हैं। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार के इंटरफेस आएगा। तो अब आपको यहाँ पे ई एडमिट कार्ड पर क्लिक कर देना है। ई एडमिट कार्ड पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन होकर आएगा। अब यहाँ पे देखेंगे ई एडमिट कार्ड का जो ऑप्शन है यहाँ पे आप क्लिक कीजिए। यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन है, तो इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपका एडमिट कार्ड जो है यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने एडमिट कार्ड यहाँ पे डाउनलोड कर दिए हैं। अब दोस्तों यहाँ पर देखेंगे इस कैंडिडेट का एग्जाम डेट देख सकते हैं। इसके अलावा एग्जाम शिफ्ट यहाँ पे दिया गया है, एग्जाम का लोकेशन यहाँ पे दिया गया है, रिपोर्टिंग टाइम दिया गया है, गेट क्लोजिंग यहाँ पे दिया गया है। और डॉक्यूमेंट की बात करें तो डॉक्यूमेंट में आपका printed copy of e e admit card, यानी कि जो एडमिट कार्ड है इसका टू कॉपी आपको लेकर जाना है। ओरिजिनल आईडी प्रूफ आपको लेकर जाना है। आईडी प्रूफ में आप सभी सिंपली जो है काफ़ी सारे आईडी प्रूफ होता है, जैसे कि वोटर आईडी कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, आधार कार्ड। तो इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट आप लेकर एक आईडी प्रूफ जा सकते हैं। तो सिंपली आधार कार्ड तो सभी के पास होगा, तो इसे आप लेकर जाइएगा। इसके बाद यहाँ पे पीईटी वाटर बोतल, तो ये अगर आप वाटर बोतल जो है लेकर जाते हैं तो ये आपके लिए है, ये कोई ज़रूरी नहीं है। इसके बाद two recent colour passport size photograph, यानी कि फ़ोटो आपको लेकर जाना है दो जो है कलर पासपोर्ट साइज। और इसके अलावा बॉल पेन पॉइंट भी आपको, बॉल पॉइंट पेन भी यानी कि एक कलम भी आपको लेकर जाना है। तो यहाँ पे इतने सारे जो है डॉक्यूमेंट आपसे मांगा गया है, ये वाटर बोतल को जो है छोड़कर बाकी ये सब देख रहे हैं, इन सभी को जो है आपको लेकर जाना है। बाकी दूसरा कुछ भी इसमें ज़रूरी नहीं है। I hope आप सभी समझ गए होंगे। और एग्जाम सेंटर पर आप सही समय से जाइएगा, नहीं तो वहाँ पे गेट जो है बंद कर दिया जाएगा। और एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा, सीबीटी आपका एग्ज़ाम होने वाला है, तो इसके बारे में तो ऑलरेडी आपको पता होगा। और जो प्रैक्टिस सेट मैंने आपको बताया है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आपसे भी जाकर प्रैक्टिस सेट दीजिए, इससे आपको पता ये भी चलेगा कि एग्ज़ाम कैसे होता है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।